हमारे साहब, हमारे माता पिता सब कुछ है। मेरे साहब आज हम लोग टूर करके चले गए।
अब हमारे लिए कोई नहीं है दुनिया में।
ये साहब हमारे बड़े गुरु भ्राता साहब श्री हरिंद्रानंद थे, जो शिव शिष्टा का मसाल जलाए। हम लोग नेपाल से आए हैं।
महादेव है हमारे, शिव है साहब, हमारे लोग को शिव है साहब, महादेव है।
मेरे महादेव है, मेरे माता पिता
साहब, मेरे गुरु है, मेरे परमात्मा है।
शिव शिष्य परिवार के संस्थापक sahab harindranand का निधन हो गया। रांची के पारस अस्पताल में उन्होंने देर रात 3 बजे अंतिम सांस ली। धुरवा स्थित उनके आवास पर आज शाम 5 बजे तक आम लोगों के दर्शन के लिए उनके पार्थिव शरीर को रखा जाएगा। उनके निधन से उनके समर्थकों में शोक की लहर है। बता दें कि शिव शिष्य परिवार के संस्थापक sahab harindranand को दिल का दौरा पड़ने के बाद गंभीर स्थिति में रांची के पारस अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनकी स्थिति चिंताजनक बताई जा रही थी। डॉक्टर ने उनकी स्थिति को देखते हुए उन्हें आईसीयू में रखा। इलाज के दौरान शनिवार देर रात 3 बजे उन्होंने अंतिम सांस ली। बता दें कि बाबा हरिंद्रानंद के बीमार पड़ने की सूचना मिलते ही बड़ी संख्या में देश भर से अनुयायी पारस अस्पताल पहुंचने लगे थे। हर कोई उनके स्वास्थ्य की जानकारी लेना चाह रहा था। जानकारी के मुताबिक बुधवार की रात उन्हें सांस लेने में दिक्कत हुई थी और सीने में तेज दर्द की शिकायत थी, जिसके बाद गुरुवार सुबह उन्हें अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने बाईपास सर्जरी या एंजियोप्लास्टी की बात कही थी। डॉक्टरों का कहना था कि sahab harindranand जी का कार्डियक एंजाइम बढ़ा हुआ है और इसी कारण उन्हें सीने में दर्द और सांस लेने में तकलीफ हुई। बता दें कि शिव शिष्य परिवार लोगों को आध्यात्मिक आंदोलन से जोड़ता है। पूरे देश में शिव शिष्य परिवार के लाखों अनुयायी हैं। ज्यादातर ग्रामीण इलाकों में इनकी मंडली चलती है। बता दें, हरिंद्रानंद बिहार प्रशासनिक सेवा के अधिकारी थी। वो झारखंड सरकार में संयुक्त सचिव के पद से रिटायर हुए थे। उन्होंने शिवाज भी गुरु हैं का आह्वान किया। लाखों लोग उनके इस आध्यात्मिक आंदोलन से जुड़ते चले गए।
जी हम अपने साहब जी के लिए रो रहे हैं, क्योंकि वही हमारे सब कुछ थे। अब हमारे लिए कोई नहीं है दुनिया में।
क्या क्या महत्व क्या है उनका?
जी उन्हीं के सहारा हम लोग जी रहे थे। अब हम लोग को कोई रास्ता बताने वाला नहीं है धरती पर। फिर भी हम लोग के साथ ही है, मर भी गए फिर भी हम लोग के साथ हैं वो। जी और कल हुआ 3 बजे भोर में।
जी ये साहब हमारे बड़े गुरु भ्राता sahab harindranand थे, जो शिव शिष्टा का मसाल जलाए। हम लोग नेपाल से आए हैं।
ये जो दे दिया वो अभी तक किसी ने नहीं दिया। 1 से 12 को महादेव का चाला आया इस दुनिया में, लेकिन किसी ने नहीं बताया।
हमारे साहब, हमारे माता पिता सब कुछ है। मेरे साहब आज हम लोग टूर करके चले गए, अब कोई जिंदगी में नहीं है मेरे साहब भैया।
सर यही भगवान थे, वो शरीर में शिव ही थे वो। ये हमारे लोग के भगवान ईश्वर है वही। ये जो बता दिया कोई नहीं।
साहब हमारे ईश्वर महादेव है, हमारे शिव है साहब, हमारे लोग को शिव है साहब, महादेव है।
मेरे महादेव है, मेरे माता पिता
साहब मेरे गुरु है, मेरे परमात्मा है,
महादेव थे, हम लोग को जीवन दिए, हम लोग को चलना सिखाए, बोलना सिखाए, हम लोग को मेरे साहब
ज्ञान दिया भैया,
मेरे साहब कोई नहीं थे।
मेरा साहब हमारे महादेव थे, हमारे वैसे।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।